Hello friends, welcome to CodeMeta channel. इस वीडियो में हम बात करेंगे हमारे ऐड टू कार्ट की। लास्ट वीडियो में हम बात कर चुके थे हमारी डेब्लो एप्लीकेशन, जिसके अंदर हमने सास का यूज़ किया था, साथ ही साथ हमने कॉन्टेक्स्ट एपीआई सीखी थी और हमने ये देखा था कि किस तरीके से हम होम पेज के ऊपर हमारे प्रोडक्ट को लेके आते हैं, साथ ही साथ इसको ऐड टू कार्ट करते हैं कि आज प्रोसेस देखेंगे। सबसे पहले देखते हैं हमारे पास ऐड टू कार्ट है कहाँ कहाँ का पे। हमारे पास ऐड टू कार्ट कहाँ है, एक तो होम पेज के ऊपर है और दूसरा हमारे शॉप पेज के ऊपर है। जब हम इसको क्लिक करते हैं, जैसे सपोज किसी को भी क्लिक किया तो आपको ये लोडर दिखेगा और साथ में क्या होगा, ये हमारे कार्ट में आ जाएगा। ठीक है, नाउ अब बात करते हैं कि ये बना किस तरीके से। जब हम क्लिक करते हैं तो ऐड टू कार्ट की जो प्रोसेस होती है वो किस तरीके से काम करती है। उसके <clears throat> सॉरी उसके लिए चलते हैं हमारे एडिटर के अंदर। यहाँ पे सबसे पहले हम देखते हैं कि जो हमारा index.js है, यहाँ पे हमने क्या किया, जैसे हमने प्रोडक्ट कॉन्टेक्स्ट प्रोवाइडर बनाया था उसी तरीके से Cart Context प्रोवाइडर ले लिया, एक दोनों से रैप कर दिया, Cart Context प्रोवाइडर को रैप कर दिया। अब ये आया कहाँ से, इसके लिए हम चलते हैं हमारे कॉन्टेक्स्ट फोल्डर के अंदर। यहाँ पे तो यहाँ पे हमारे पास क्या है, हमने Cart Context dot J S नाम की एक फाइल बना ली। ठीक है, Cart Context dot J S नाम की फाइल बनाते ही सबसे पहले हम क्या बनाएंगे, इंपोर्ट करेंगे React को और यूज स्टेट को। ठीक है, यूज स्टेट हम इसलिए मैनेज कर रहे हैं यहाँ पे कि हम जो कार्ट की जो कॉन्टेक्स्ट है, जो हमारा Cart Context है, उसमें स्टोर को मैनेज कर सकें। अब वो मैनेज कैसे करेंगे, उसको मैनेज करने के लिए हमें कुछ ना कुछ तो बनाना होगा। तो हमने क्या लिया, एक यूज स्टेट ले लिया जहाँ पे हम चीज़ों को रखेंगे। यहाँ पे क्या किया, फिर हमने एक लिया कॉन्स्ट Cart Context नाम का एक वेरिएबल ले लिया। देखो ये कैपिटल फर्स्ट लेटर हमने कैपिटल बनाया है, कैमल केस के अंदर किया सारा काम। ठीक है, और फिर उसके बाद स्मॉल लेटर्स हैं, फिर जो हमारा नेक्स्ट वर्ड स्टार्ट हो रहा है वो भी हमारा कैपिटल है। ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन जो हमारा पहला वर्ड है, स्टार्टिंग जो फाइल का पहला वर्ड है वो हमेशा कैपिटल होना चाहिए। उसके बाद आप किस तरीके से भी रखो इसको। ठीक है, नाउ अब क्या किया, cart context equal to react dot create context ले लिया। ठीक है, और इसके अंदर ब्लैंक एक ऑब्जेक्ट के जो फॉर्म होता है वो डाल दिया यहाँ पे, ऑब्जेक्ट ऑफ फॉर्म। ठीक है, अभी यहाँ पे हमने कुछ भी इसके अंदर लिया नहीं डेटा। अगर हमें क्या करना होता है कि कोई भी Cart Context डॉट करके अगर हमें उसको व्यू करना है कि हमारे Cart Context में क्या क्या चीज़ें हैं, तो हम उसको यहाँ पे लिखते हैं। ठीक है, लेकिन हमने क्या ले लिया, यहाँ पे ब्लैंक ले लिया और एक्सपोर्ट क्या कर दिया, इस जो वेरिएबल को जो हमने बनाया था इसको डिफ़ॉल्ट एक्सपोर्ट कर दिया, ठीक है। नाउ अब क्या करते हैं, एक वेरिएबल लेते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं उसको यहीं पे ही, जो डिफ़ॉल्ट नहीं होगा, कॉन्स्ट Cart Context प्रोवाइडर। ये जो वेरिएबल है Cart Context प्रोवाइडर, ये हमारा कहाँ जाएगा, इंडेक्स में, यहाँ पे, जैसे हमने प्रोडक्ट कॉन्टेक्स्ट प्रोवाइडर का रखा था, ठीक है, वैसे ही हमने Cart Context प्रोवाइडर का ले लिया और क्या किया, इसको रैप कर दिया। अब क्या होता है, जो कार्ट है वो हमारे प्रोडक्ट के भी ऊपर है, ठीक है, तो हमारा हम क्या कर सकते हैं, प्रोडक्ट का डेटा भी कार्ट में डाल सकते हैं और कार्ट में प्रोडक्ट का डेटा ला सकते हैं। तो इसीलिए हमने इसको ऊपर रखा है, इस जो हमारा प्रोडक्ट कॉन्टेक्ट प्रोवाइडर है उससे भी ऊपर रखा है, यानी उसका भी पेरेंट बनाया इसीलिए, ठीक है। अब देखो जब लॉगिन आएगा तो लॉगिन सबसे ऊपर टॉप पे होगा, यानी लॉगिन हर तरीके से इन इसमें भी यूज़ हो सकता है, कार्ट में भी, प्रोडक्ट में भी और ऐप में भी, तो इसलिए उसको टॉप पे रखेंगे हम, ठीक है। तो अभी कार्ट की बात करें तो कार्ट की बात कर लेते हैं। क्या किया हमने, अब यहाँ पे ब्रैकेट में हमने चिल्ड्रन ले लिया, ठीक, यानी इस Cart Context प्रोवाइडर के अंदर जितनी भी चीज़ें आएंगी वो हमारी चिल्ड्रन अंदर आएगी। और उसके बाद क्या किया हमने, यहाँ पे क्या किया, रिटर्न कराया Cart Context डॉट प्रोवाइडर, ठीक। इसके अंदर क्या किया हमने, फंक्शन के अंदर Cart Context डॉट प्रोवाइडर कर दिया। कॉन्टेक्स्ट में डॉट प्रोवाइडर होता है हमेशा, ठीक है, तो वो लिखना होता है। और फिर इसके बाद क्या लेते हैं, वैल्यू लेते हैं और यहाँ पे क्या ले लिया हमने, दो वेरिएबल ले लिए। मान लो अभी अभी हमने क्या लिया, एक वेरिएबल ये ले लिया, एक हमने फंक्शन ले लिया और एक ये ले लिया, ठीक। अब इसके अंदर चिल्ड्रन डाल दिया, ठीक। और ये जो Cart Context प्रोवाइडर वाला जो फंक्शन था ये हमने होम पेज, जो हमारा होम पेज था index dot J S, sorry index dot J S, उसके ऊपर लिया हुआ है, ठीक। अब क्या हो गया, ये वेरिएबल लिए कैसे हमने, जो हमने ये वेरिएबल्स बनाए वैल्यू, ये लिए कैसे। सबसे पहले हमें क्या देखना है कि कार्ट में जो भी हमारा डेटा आएगा वो हमको दिखना चाहिए। तो कैसे दिखेगा, कार्ट सी टी एक्स डेटा से। तो हमने क्या लिया, यहाँ पे ले लिया, देखो स्टेट बना ली यहाँ पे, ठीक है, cart C T X data set cart C T X data, ठीक, दो ले लिए। अब इसके अंदर यूज स्टेट में क्या लिया हमने, ऑब्जेक्ट की फॉर्म में, एक तो हमारे पास प्रोडक्ट रहेगा, कार्ट के अंदर क्या क्या चीज़ें आएंगी, एक तो प्रोडक्ट आएगा और उसका टोटल अमाउंट आएगा जितना भी रहेगा, ठीक है। सब टोटल चाहिए अलग से तो सब टोटल बना लो आप यहाँ पे, वेरिएबल्स या फिर आ, कुछ और चाहिए तो वो भी यहाँ पे ले सकते हैं हम, ठीक। अब क्या किया हमने, जो हमारा ये स्टेट है, ये हमारी जो करंट स्टेट है, सिचुएशन है, जो हमारा कार्ट है उसको मैनेज करेगा, इसीलिए बनाया हमने यहाँ पे।
नाउ इसके बाद क्या करते हैं हम, यहाँ पे आते हैं आगे, ठीक। इसके बाद क्या किया हमने, ऐड टू कार्ट ले लिया। ऐड टू कार्ट जब हमारा प्रोडक्ट, जब हम किसी बटन को क्लिक करेंगे, चाहे तो होम पेज से या फिर शॉप पेज से, जैसे ही हम ऐड टू कार्ट क्लिक करते हैं तो हमारा ये फंक्शन रन होगा। अब इस ऐड टू कार्ट के हम अंदर हमारे पास क्या क्या चीज़ें रहेंगी, सबसे पहले तो आएगा हमारे प्रोडक्ट, ठीक, कि कौन सा हमारा जो प्रोडक्ट है करंटली इस सिचुएशन में जब हम उसको क्लिक कर रहे हैं बटन को, तो उस सिचुएशन में वहाँ पे कौन सा प्रोडक्ट है उसकी पूरी डिटेल आएगी। काउंट को हमने वन से रखा है, यानी जब भी कोई प्रोडक्ट हम क्लिक कर रहे हैं तो उसका जो नंबर ऑफ काउंट है वो वन से सेट कर दिया, ठीक है। ये बाद में क्या होगा, चेंज हो जाएगा जब हम हमारे जो प्लस माइनस है इंक्रीज और डिक्रीज करेंगे जो प्रोडक्ट को। सपोज किसी को दो प्रोडक्ट चाहिए तो प्लस वन किया और फिर प्लस वन कर दिया तो वो टू हो जाता है, तो वो ये काउंट की वैल्यू चेंज हो जाएगी। फिर क्या लिया हमने, मैथ स्टेप इक्वल टू वन रख दिया, ये अभी हमने वन रख दिया। ये बात करते हैं आगे कि ये क्या चीज़ है, ठीक। अब क्या किया, जो हमारा कार्ट सी टी एक्स डेटा था, जो हमारा यहाँ पे डेटा आया ये वाला, ठीक है, इस अपडेटेड स्टेट के अंदर जो हमारे पास जो भी कार्ट का डेटा है उसके अंदर काम करेंगे अब हम, ठीक, क्योंकि स्टेट ये मैनेज कर रही है। अगर ये ज़ीरो प्रोडक्ट है, यहाँ पे कुछ नहीं है तो यहीं पे रहना चाहिए, ठीक है, ज़ीरो प्रोडक्ट रहेंगे। और अगर ये कुछ चेंज हो गई है वैल्यू तो इसी के अंदर वो ऐड होगी। तो हमने क्या लिया, कार्ट सी टी एक्स डेटा से प्रोडक्ट्स निकाल लिए जितने भी थे, ठीक। अब क्या कराया हमने कि सपोज हमने कोई प्रोडक्ट को क्लिक किया, उसके अंदर हमारे पास वो प्रोडक्ट ऑलरेडी अवेलेबल है, तो हमें वो भी चेक कराना है कि उसकी वैल्यू अब इंक्रीज़ हो जाएगी, लेकिन क्या होगा, वो प्रोडक्ट दोबारा कार्ट में नहीं आएगा, सिर्फ वैल्यू इंक्रीज़ होगी, उसकी प्राइस इंक्रीज़ होगी। तो उसके लिए क्या किया हमने, प्रोडक्ट डॉट इंक्लूड्स कर लिया, यानी अगर प्रोडक्ट इंक्लूड करता है ये तो ये हमें ट्रू फॉल्स दे देगा। यहाँ से हमने ट्रू फॉल्स निकाल लिया। अब जैसे ही हमारे पास ट्रू आ गया तो हमें पता चल गया कि है। अब इसके बाद क्या किया कि वो प्रोडक्ट कहाँ है उसका इंडेक्स निकालना पड़ेगा। तो कैसे करेंगे, प्रोडक्ट्स डॉट फाइंड इंडेक्स, इसके अंदर हमने एक हमारा जो खुद का कस्टम वेरिएबल ले लिया, ठीक है, इक्वल्स कार्ट, यानी जो हमारा प्रोडक्ट एग्जिस्ट कर रहा है, जहाँ पे हमारे प्रोडक्ट एग्जिस्ट कर रहे हैं उसकी आईडी निकाल ली, ठीक। और फिर क्या किया, प्रोडक्ट की आईडी निकाल ली, कहाँ से, जो आ रहा है हमारा, अब जो प्रोडक्ट आ रहा है, ठीक है, जो अभी तक एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट्स है कहाँ पे, हमारे इस कार्ट के अंदर, यहाँ पे।
ठीक, यहाँ पे जो एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट है वो यहाँ से निकल जाएगा और ये वाला प्रोडक्ट कौन सा होगा, वो हमारा प्रोडक्ट होगा यहाँ पे जो हमारे पास आने वाला है। ठीक, तो दोनों को मैच कराया। अगर इस आने वाले प्रोडक्ट की आईडी एग्जिस्टिंग जो हमारी स्टेट है उसके अंदर मिल जाती है तो उसका इंडेक्स निकल जाएगा। अब क्या करेंगे, उस प्रोडक्ट के इंडेक्स में जाके उसकी क्वांटिटी को देखो ये है, इसको इंक्रीज कर देंगे। ठीक है, अब इंक्रीज किया तो कैसे करेंगे, देखो अब यह लिखा math step triple equal to one, इसको एक बार छोड़ देते हैं कि ये क्या चीज़ है। इंक्रीज कैसे करेंगे, नंबर लिखेंगे और प्रोडक्ट्स में जो क्वांटिटी है करंट वाली उसके काउंट को इंक्रीज कर देंगे वन से। ठीक है, ये जो करंट क्वांटिटी है उसको आने वाले काउंट से इंक्रीज कर देंगे। देखो डिफ़ॉल्ट कितना है, वन है, लेकिन सपोज करो किसी ने वहाँ पे शॉप पेज पे आके प्लस को फोर कर दिया तो ये फोर हो जाएगा और तो फोर करंट वाले में ऐड हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे क्या किया हुआ है हमने, इसकी बात करते हैं आगे अभी कि ये क्या चीज़ है जो इतनी इतनी लंबी चीज़ लिखी हुई है, ये क्या लिखी हुई है। अभी हम इसको लेके चलते हैं। ठीक है, करंट वाला अगर हमारा ये है तो ये उस क्वांटिटी से इंक्रीज हो जाएगा, जितनी क्वांटिटी बोलेगा उससे इंक्रीज हो जाएगा करंट वाला इंडेक्स। अब टोटल प्राइस में क्या आ जाएगा, टोटल प्राइस में जो करंट प्रोडक्ट है हमारा उसकी प्राइस इंटू प्रोडक्ट की जितनी भी क्वांटिटी है वो चली जाएगी। ठीक, सपोज प्रोडक्ट की क्वांटिटी अभी कितनी हो गई हमारे पास, इंडेक्स की ऊपर से हमने चेंज करी, एक स्टेप ऊपर जो काम किया उससे चेंज हो गई हमारी फोर हो गई, तो फोर इंटू जो प्रोडक्ट की क्वांटिटी है फोर इंटू ये फोर और इंटू जो प्रोडक्ट की प्राइस है वो मल्टीप्लिकेशन हो जाएगी और यहाँ टोटल प्राइस में आ जाएगी। ठीक है, नाउ अब क्या करेंगे कि हमको क्या निकालना है, जब हमने इसकी वैल्यू निकाली यहाँ पे प्रोडक्ट्स में तो ये कार्ट टोटल भी निकालना है। तो कार्ट टोटल कैसे निकालेंगे, कार्ट टोटल का amount total product dot reduce, एक रिड्यूस जावास्क्रिप्ट का मेथड होता है, ये क्या करता है कि एक तो होती है हमारे पास एक्यूमुलेटर, ठीक, जो आ रही है जिसको हम टोटल जितने भी प्रोडक्ट हैं उसमें हम करंट जो काउंट कर रहे हैं, और प्रोडक्ट कार्ट क्या चीज़ है, जो टोटल प्राइस है, ठीक है, जो टोटल हुआ वो करेंगे क्या होगा, एक्यूमुलेटर प्लस प्रोडक्ट कार्ट जो करंट प्रोडक्ट है प्लस उसका जो टोटल प्राइस है। ठीक है, एक्यूमुलेटर यानी जितना हमारे पास आया, सपोज हमने दो प्रोडक्ट पहले काउंट कर लिए, पाँच प्रोडक्ट है हमारे कार्ट के अंदर, दो प्रोडक्ट की प्राइस है हमारे पास फोर और फाइव, फोर फाइव नाइन, तो नाइन को क्या हो गया हमारा एक्यूमुलेटर हो गया।
प्रॉड कार्ट क्या है, जो करंट यानी थर्ड नंबर के ऊपर पोजीशन पे हमारा प्रोडक्ट आ रहा है, उस प्रोडक्ट का प्राइस, टोटल प्राइस ले लेंगे, product cart dot total price, और इसमें ऐड कर देंगे। अब देखो इसमें कॉमा सेपरेट करके ज़ीरो लिखा। सपोज करो फर्स्ट प्रोडक्ट आ रहा है हमारे पास, तो उसमें क्या होगा, हमारे पास एक्यूमुलेटर क्या होगा, ज़ीरो। उस समय कुछ होगा ही नहीं क्योंकि हमारे पास टोटल नंबर कोई था ही नहीं, प्रोडक्ट ज़ीरो पोजीशन से स्टार्ट कर रहे हैं। तो उस केस में हमारे सिस्टम पे क्या आएगी, एरर जनरेट होगी। तो एरर को रिड्यूस करने के लिए क्या किया हमने, डिफ़ॉल्ट जो टोटल प्राइस था उसको ज़ीरो से सेट करा दिया। ठीक है, रिड्यूस के अंदर इस तरीके से कर सकते हैं। नाउ अब अपडेटेड कार्ड बॉक्स लिख लेते हैं, यानी जो हमारा टोटल प्रोडक्ट्स थे उसके अंदर हमने वापस प्रोडक्ट्स डाल दिए। कार्ट अमाउंट के अंदर हमने क्या डाल दिया, जो हमने रिड्यूस करके अमाउंट निकाला वो निकाला, और जो हमारा set cart data C T X data था उसके अंदर इसको रख दिया। तो क्या होगा कि ये जो हमारा स्टेट है, ये, ये, ये स्टेट ये अपडेट हो जाएगी। ठीक है, अब यहाँ पे एक प्रोडक्ट आ जाएगा या चार प्रोडक्ट आ जाएँगे, जो भी रहेगा। ठीक, सपोज अब इसमें क्या करता है कि इसको यहाँ पे प्रोडक्ट नहीं मिला, ट्रू नहीं मिला, तो नॉर्मल क्या होगा, प्रोडक्ट क्वांटिटी के अंदर काउंट जाएगा, टोटल प्राइस के अंदर प्रोडक्ट की प्राइस इनटू उसकी क्वांटिटी हो जाएगी। रिड्यूस वही मेथड शुरू स्टार्ट होगा। इसमें क्या करेगा एक्यूमुलेटर, ये देखो यहाँ पे ये ज़ीरो की नीड है, ऊपर हमने ज़ीरो इसीलिए लिखा, यहाँ पे नीड नहीं थी फिर भी ज़ीरो इसीलिए लिखा कि मान लो कोई रेयर केस के अंदर एरर आती है तो, ठीक है। और अगर ये इसीलिए लिखा हमने कि यहाँ से तो हमारा जो प्रोडक्ट का एड टू कार्ट है वो स्टार्ट होगा, इसीलिए हमने ज़ीरो लिखा ताकि हमको एरर नहीं मिले। नाउ अब क्या किया कि जैसे ही हमारे पास कार्ट का अमाउंट आया, ठीक, हमने क्या किया प्रोडक्ट अपडेट के अंदर जो हमारे करंट प्रोडक्ट्स थे जितने भी डॉट डॉट थ्री डॉट होता है, ये क्या होता है, स्कोप ऑपरेटर्स होते हैं। ठीक है, क्या चीज़ है, जितने भी हमारे पास प्रोडक्ट्स थे पहले के उसके अंदर एक और प्रोडक्ट ऐड हो गया। ठीक है, एरे के अंदर। अब क्या किया, कार्ड बॉक्स के अंदर हमने क्या किया, अपडेटेड प्रोडक्ट डाल दिया, ये वाला जैसा हमने यहाँ पे किया, ये लेकिन यहाँ पे हमने ये कर दिया। ठीक, अब कार्ड अमाउंट के अंदर कितना आ जाएगा, कार्ड सी टी एक्स डेटा जो ये रिड्यूस का अमाउंट आया वो प्लस जो करंट प्रोडक्ट का अमाउंट है वो, और इसको अपडेट कर दिया। ठीक, नाउ इसके बाद हमको क्या दिखेगा यहाँ पे, रिमूव कार्ट। रिमूव जब हम क्या करेंगे, सारे प्रोडक्ट ऐड कर लेंगे, चेकआउट कर देंगे तो कार्ट रिमूव होना चाहिए। तो उसके लिए क्या किया हमने, रिमूव कार्ट में क्या किया, अपडेट कार्ट बॉक्स में जो हमारी डिफ़ॉल्ट वैल्यू थी वो लेके कार्ट को अपडेट कर दिया ताकि वो खाली हो जाए। ठीक, नाउ अब अब क्या होगा कि ये जो वैल्यू होगी जिस भी कार्ट बटन के अंदर हम क्लिक करेंगे तो वहाँ पे हमको ये मिलनी चाहिए। कैसे? सबसे पहले बात करते हैं हम होम पेज की। होम पेज में हमारे पास टॉप प्रोडक्ट है। टॉप प्रोडक्ट में क्या था हमारे पास कि हमने क्या किया था, यहाँ पे प्रोडक्ट का डेटा लेके आए, कॉन्टेक्स्ट का डेटा लेके आए, ठीक है। जैसे हमने पहले बात की थी, हमें क्या करना होता है, कॉन्टेक्स्ट को लेके आने के लिए, डेटा को किसी भी पेज पे लेके आने के लिए यूज़ कॉन्टेक्स्ट करना होता है, और यूज़ कॉन्टेक्स्ट के बाद हमें क्या करना होता है, इंपोर्ट करना होता है प्रोडक्ट कॉन्टेक्स्ट जो डिफ़ॉल्ट हम लेते हैं, या फिर Cart Context, उसको इसके अंदर रख देंगे। अब ये Cart Context डेटा को यहाँ पे हमने निकाल लिया। ये हमने प्रोडक्ट कॉन्टेक्स्ट डेटा से प्रोडक्ट निकाला था। Cart Context डेटा से क्या करेंगे हम, जो हमारा ये बटन है इसके ऊपर रखेंगे इसको। देखो इसके क्लिक पे जब भी किसी के बटन के ऊपर क्लिक या किसी भी क्लिक के ऊपर इंस्टेंट हमें कुछ एक्शन परफॉर्म करना है तो हम वहीं पे फंक्शन बना देंगे, ठीक है। एनोनोमियस फंक्शन बना दिया जिसमें हमने क्या किया, Cart Context डेटा का ऐड टू कार्ट, जो ऐड टू कार्ट है, हम्म, कहाँ गया हमारा ऐड टू कार्ट, ये तो बंद हो गया ना, ये रहा। ये जो ऐड टू कार्ट है हमारा ये वाला, ठीक है, ये रन होगा। अब कैसे रन होगा, यहाँ से इस Cart Context डेटा में ऐड टू कार्ट क्या जाएगा इसके अंदर, हमारे पास पूरे प्रोडक्ट की वैल्यू जाएगी। ये जो हम लूप में ले रहे हैं कार्ट प्रोडक्ट, जो प्रोडक्ट कॉन्टेक्स्ट डेटा है वहाँ से हमारे पास जो मैप करके लूप में आ रहा है, इसमें से प्रोडक्ट आ रहा है हमारे पास, तो इस प्रोडक्ट को पूरे को हम यहाँ पे रख देंगे। अब प्रोडक्ट के अंदर हमारे पास उसका क्या आएगा, देखो क्या क्या चीज़ पास हो रही है यहाँ से। एक तो प्राइस पास होगी, उसकी आईडी पास होगी, टाइटल होगी, और वहाँ पे जाके उसको हम ब्रेक कर रहे हैं, ठीक है, हमारे ऐड टू कार्ट के अंदर। ये हमारे पास इंडेक्स है, उसका प्रोडक्ट का प्राइस है, इमेज है, तो सारी जितने भी प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन है वो हमें यहाँ पे मिल रही है, ठीक है। अब जैसे ही हमें ये मिली तो क्या हुआ, हमारा ये जो Cart Context था इसके अंदर आ गया, ठीक है। जैसे ये हिट हुआ तो क्या हुआ, हमारा ये ऐड टू कार्ट चल गया, जिसमें हमारा प्रोडक्ट आया, काउंट हमने डिफ़ॉल्ट वन दे रखा है, और होम पेज से हमने इसकी स्टेप वन रख दी, ठीक है। ये ध्यान रखना आप। अभी होम पेज की बात करें तो होम पेज पे तो हमारे पास क्या था कि है ही नहीं। अगर हम देखें तो हमारे पास यहाँ क्या है, शॉप पे, ये हमारे होम पेज पे आते हैं। तो यहाँ पे देखो हमारे पास इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट का कोई ऑप्शन नहीं है। वो कहाँ है हमारे पास, हमारे शॉप पेज पे। जब हम इसको ओपन कर लेते हैं, सिंगल पेज आता है तो हमारे पास इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट का ऑप्शन है, ठीक है। तो ये इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट के ऑप्शन की वजह से ही हमें इसे इस तरीके से रखना पड़ा है, ताकि हम चीज़ों को सेपरेट कर सकें। होम पेज पे आए, जहाँ भी सपोज करो हमको कहीं और प्रोडक्ट का यूज़ करना है तो वहाँ पे यूज़ कर लिया, लेकिन क्या हुआ वहाँ पे हमें प्लस माइनस का यूज़ नहीं करना ये वाले का, तो हम क्या करेंगे उसको, उसको डिफ्रेंशिएट कर सकें, ठीक है। नाउ अब हमारे को क्या है, यहाँ पे Cart Context के अंदर आते हैं हमारे, यहाँ आ गए, ठीक। ये हमने बात कर ली। अब, अब क्या करते हैं हम हमारा शॉप पेज खोलते हैं एक बार। शॉप पेज पे आए, देखो यहाँ पे हमारे ये प्रोडक्ट्स हैं, प्रोडक्ट्स में जाते हैं। यहाँ पे प्रोडक्ट्स में हमने प्रॉप से हमारा डेटा लेगा, वही Cart Context, और इसको हमने गेट कर लिया। और यहाँ पे क्या किया, प्रोडक्ट्स को हमने फ़िल्टर किया जैसे हमने बात करी थी। प्रोडक्ट को फ़िल्टर करके हम यहाँ पे आ गए, ये हमारे पास बटन आ गया। यहाँ पे भी हमने क्या किया, वही किया हुआ है। देखो Cart Context के डेटा के अंदर बटन के क्लिक पे एनोनिमस फंक्शन कॉल कराया है, जिसमें cart context data dot add to cart और प्रोडक्ट ले लिया। नाउ अब क्या करते हैं हम, किसी भी प्रोडक्ट के सिंगल पेज के ऊपर चलते हैं हम, यहाँ आ गए हम, ठीक है। प्रोडक्ट सिंगल पेज है ये हमारा। यहाँ पे क्या किया हमारा कि हमने ये लिया कि सबसे पहले तो हमारी कौन सी प्रोडक्ट की आईडी आ रही है प्रोडक्ट डिटेल पे, ठीक है। फिर क्या किया, यहाँ पे जो डिफ़ॉल्ट काउंट था उसको वन से सेट करा रखा है हमारे जो प्रोडक्ट है हमारा, ठीक। Cart Context का डेटा ले लिया। फिर उसके बाद क्या किया, प्रोडक्ट को हमने यहाँ पे फ़िल्टर किया, कॉन्टेक्स्ट को फ़िल्टर किया किसके, जो हमारी ये जो यूज़, जो हमने यूज़ पैरम्स किया है। जब भी हम क्या करते हैं प्रोडक्ट को क्लिक करते हैं तो हमारे ऊपर एक आईडी बनती है, ठीक है। अब जो आईडी यूआरएल बनेगा, सॉरी जो हमारा यूआरएल बनेगा उसके अंदर आईडी आती है प्रोडक्ट की। तो हमको क्या करते हैं, किसी भी डेटा को हमको गेट करना है फ्रॉम यूआरएल, तो हमको क्या करते हैं यूज़ पैरम्स का यूज़ करते हैं। तो यूज़ पैरम्स करते हैं, उसमें से आईडी निकाल लेंगे हम। जब हम आईडी निकालेंगे, और ये क्या होती है उसी सीक्वेंस में आती है जिस फॉर्म में आप यूआरएल बना रहे हो। सपोज करो एक स्लैश, दूसरा स्लैश, तीसरा स्लैश है, तो सबसे पहले पहला स्लैश लेगा, दूसरा स्लैश लेगा, तीसरा स्लैश, तो ये उसी बेस के ऊपर आती है, ठीक है। तो उसको हमको ध्यान रखना होता है कि हम वहाँ से क्या भेज रहे हैं यूआरएल में हम, तो ये उसी फॉर्म में लेके आता है, ठीक है। अब क्या किया, जो हमारा डेटा आया, जो फिल्टर मेथड होता है, ये जावास्क्रिप्ट का मेथड होता है फिल्टर डॉट फिल्टर, जिसकी बात हम प्रीवियस वीडियोस में काफ़ी कर चुके हैं। ये क्या करेगा, अब जो हमारा करंट प्रोडक्ट है उसकी आईडी निकालेगा और ट्रिपल इक्वल आईडी कर दी।
ठीक, अब क्या किया हमने, यहाँ पे जो हमारी प्रोडक्ट डिटेल आई वो हमारे पास क्या होगा, ज़ीरो पोजीशन पे हमने इमेज निकाल के रख ली। ठीक, इमेज को सेट करा दिया कि करंट इमेज कौन सी है हमारी, क्योंकि हमारे पास क्या होने वाला है यहाँ पे नंबर ऑफ़ इमेज आएंगी जिसको हम क्या करेंगे, करंट इमेज से सेट करेंगे। तो हमारे पास क्या किया हमने, हमारा जो प्रोडक्ट लिस्ट है एक बार देख लेते हैं कहाँ गया हमारे पास, ये ब्राउज़र में आते हैं हमारे, यहाँ पे क्या मिला हमें, देखो नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स आ रहे हैं। ठीक है, जिस भी हम करंट प्रोडक्ट को क्लिक करेंगे, अभी सेम इमेज है, जिस भी हम इमेज को क्लिक करेंगे वो इमेज हमारी यहाँ मेन पे चेंज हो जाएगी। ठीक है, तो इस तरीके की यहाँ पे प्रोसेस होती है। देखो आ, क्या करते हैं, शायद इसके अंदर है, एक बार देख लेते हैं। बिल्कुल, ये देखो जैसे क्लिक किया इमेज चेंज हो गई, ये इमेज चेंज हो गई। ठीक है, तो इस तरीके से कोई भी इमेज होगी वो चेंज हो जाएगी। तो उसके लिए हमने क्या किया था, ये प्रोसेस की थी। ठीक, ये रही। अब क्या किया हमने, एच टी एम एल के अंदर क्या किया, स्टार्ट एच टी एम एल को हमने एक ब्लैंक ये ले लिया और डॉट पुश करके क्या किया कि जितनी भी हमारी रेटिंग्स हैं उसको चलाया और रेटिंग्स इमेज को यहाँ पे फिल करा दिया। ये देखो, नहीं तो इमेज ब्लैंक होगी और ये होगी। ये रेटिंग वाला काम किया था हमने यहाँ पे, ये रेटिंग के लिए जो हमको ऊपर रेटिंग्स दिख रही थी। ठीक, इमेज क्लिक चेंज के ऊपर करंट जो इमेज है वो सेट हो जाएगी यहाँ पे, ये पास किया हमने यहाँ पे। ठीक, इसके बाद क्या किया था हमने, प्रोडक्ट के काउंट ले लिए, डिफ़ॉल्ट काउंट हमने ज़ीरो रखा हुआ है और इसको थाउजेंड रख लिया। अब जो नंबर ऑफ प्रोडक्ट काउंट है उसमें प्लस वन कर दिया। ठीक, जो हमारी काउंटिंग है प्रोडक्ट की उसको मैनेज करने के लिए यूज़ किया है, प्लस डिफ़ॉल्ट काउंट हैंडलर। ठीक है, और इसको सेट करा दिया, जो भी हमारा one two three plus one होता रहेगा ये वो चीज़ है। और माइनस करेंगे क्लिक पे तो ये माइनस वाला चलता रहेगा। ठीक है, यहाँ पे क्या होता है, नंबर अगर कोई डिजिट है तो उसको नंबर से लिखना होता है, नहीं तो ये क्या होगा, कॉन्केटिनेट करके आ जाता है हमारा जो पास जो होगा वो नंबर्स। ठीक है, तो उसको एक्चुअल में नंबर को प्लस करने के लिए हमें नंबर लिखना होगा यहाँ पे। ठीक, नाउ ये हमने क्या लिखा है कि अगर प्रोडक्ट का काउंट थाउजेंड से बड़ा होगा तो वो उसको बढ़ने नहीं देगा, थाउजेंड पे आके रुक जाएगा मतलब। ठीक है, थाउजेंड पे आते ही रुक जाएगा, इससे छोटा ही रहेगा, ट्रिपल नाइन तक ही रहेगा, थाउजेंड भी नहीं हो पाएगा वो। और यहाँ वन से नीचे नहीं जा सकता प्रोडक्ट का काउंट जब हम माइनस कर रहे हैं तो। ठीक, इसके बाद आते हैं आगे हम, यहाँ पे हमारा ब्रेड क्रम्ब था और इसके बाद ये हमने इमेज ले रखी है। देखो डेटा इमेजेस थी ना, उसमें से हमको इमेज मैप करके यहाँ पे शो कर रखी है। और जिस भी इमेज के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे, ये देखो ये, ये फंक्शन लिख दिया हमने ऑन क्लिक के ऊपर, वहाँ पे वो इमेज चली जाएगी।
फिर क्या किया हमने, ये प्रोडक्ट इमेज हमारी आ गई, यहाँ पे ये टाइटल आ रहा है, प्रोडक्ट की रेटिंग्स आ रही है, डिटेल आ रही है, इनपुट आ रहा है, और ये हमारा मेन जो चीज़ थी हमारी यहाँ ऑन क्लिक आ रहा है। अब ऑन क्लिक में हमने क्या किया, देखो कॉन्टेक्स्ट डेटा से निकाला, ऐड टू कार्ट किया। ऐड टू कार्ट करते ही सबसे पहले तो हमारे पास प्रोडक्ट की डिटेल आ गई। ज़ीरो पोजीशन पे हमारी प्रोडक्ट की पूरी डिटेल है, तो हमने डिटेल डाल दी। अब देखो ऐड टू कार्ट वाली प्रोसेस यहाँ होने वाली है। फिर इसके बाद हमने डिफ़ॉल्ट काउंट ले लिया, ठीक। तीसरा वेरिएबल था वो अभी भी नहीं लिया हमने, ठीक, क्यों, उसको भी देखते हैं अभी। देखो अब यहाँ पे काउंट आने वाला है, ये रहा डिफ़ॉल्ट काउंट है ना, इसकी बात कर रहे थे हम। तो डिफ़ॉल्ट काउंट कैसे आ रहा है, ये देखो ये वैल्यू आ रही है इसकी डिफ़ॉल्ट काउंट की वैल्यू की। ये नंबर क्या करेगा, जो हमारा इनपुट है उसके अंदर प्लस माइनस करने लग जाएगा। कैसे, ये देखो ये हमारी रेटिंग आ गई, ये इमेज आ गई, ये प्राइस आ गई, ये प्लस माइनस। ये देखो ये ज़ीरो पे नहीं जा रहा, एक से नीचे नहीं जा रहा। और अगर मैं इसको ट्रिपल नाइन कर दूंगा, नहीं, नहीं, अच्छा रीड ओनली किया हुआ इसको, तो ये देखो प्लस हो रहा है, ठीक है, ट्रिपल नाइन से ऊपर नहीं जाएगा ये, ठीक। अब जब हम इसको क्लिक करेंगे, ठीक, इंस्पेक्ट करके देख लेते हैं, तो यहाँ पे हमको क्या मिलेगा, ये देखो ये, क्योंकि एक्चुअल में ये React है तो हमें यहाँ पे, अ, जो हमारा फंक्शन है वो दिखेगा नहीं, तो हमको उसी तरीके से देखना होगा। प्रोडक्ट डिटेल में आ गए, ये हमारे पास डिटेल आ गई प्रोडक्ट की, और ये उसका काउंट आ गया कि कितना हम उसको काउंट को रख रहे हैं, ठीक है, जो हमने कॉन्टेक्स्ट में लिखा था, Cart Context ये रहा, ठीक। यहाँ पे ये प्रोडक्ट आ रहा है हमारा और ये काउंट आ रहा है, ठीक। अब इसकी बात करते हैं कि ये कहाँ से आ रही है चीज़, ठीक है, एक बार देखते हैं। देखो किया हुआ क्या है कि ये किस लिए रखा था मैं स्टेप, कि अगर हमारे पास हमने इसकी डिफ़ॉल्ट वैल्यू वन से सेट कर दी, सपोज क्या होता है कि जब हम प्लस माइनस करते हैं प्रोडक्ट को, तो उसमें हमें ये चेक करना है कि जो करंट प्रोडक्ट है उसकी क्वांटिटी में हम काउंट को बढ़ा रहे हैं। अगर बढ़ा रहे हैं तो ये वाला चलेगा। मैथ स्टेप वन है, हम हमेशा प्लस की बात कर रहे हैं तो इसको वन से रख। अगर मान लो घटा देते हैं, माइनस कर देते हैं, है ना, तो उसकी प्रोडक्ट की क्वांटिटी ग्रेटर देन वन है तो वो माइनस हो जाएगा। ये मल्टी कंडीशन है यहाँ पे।
ठीक है। और ये यहाँ तो फिर क्या हो गया, प्रोडक्ट की क्वांटिटी सेट हो जाएगी। सपोज हमने क्या किया, प्रोडक्ट की क्वांटिटी हमारे पास वन है, ठीक। अब क्या है, हम उसको माइनस करते हैं, ठीक। गलती से हमने उसको माइनस करके भेज दिया, लेकिन क्या थी वो वहाँ पे माइनस होनी नहीं चाहिए थी, ठीक। ये काउंट वन है, हमने माइनस वन करके भेज दिया तो क्या होगा, ये वन आएगा, ज़ीरो होने की ट्राई करेगा वो, तो ज़ीरो होने से पहले हमने उसको क्या चेक करा लिया कि वो ज़ीरो नहीं होगा, वहाँ पे प्रोडक्ट की क्वांटिटी हमेशा वन रहेगी रहेगी, ठीक है, ज़ीरो नहीं हो सकती ऐड टू कार्ट के अंदर। तो ये वो चीज़ करी कंडीशन हमने बस इतना सा काम किया, ठीक है, ये वो कंडीशन है। तो इस तरीके से हमारा ऐड टू कार्ट काम करता है। जैसे ही अब आप ऐड टू कार्ट पे क्लिक करोगे तो क्या होगा, सारी प्रोसेस यहाँ पे चलेगी। प्लस वन करके ऐड टू कार्ट किया तो वन ऐड हो जाएगा और माइनस वन करके किया तो माइनस हो जाएगा। जब रिमूव करेंगे तो रिमूव की भी प्रोसेस देख ली। तो इस तरीके से हम Cart Context को बना के यूज़ करते हैं। नाउ इसके बाद क्या करेंगे, ये डेटा हमारा क्या आएगा Cart Context में, तो इसको हम क्या करेंगे, चेकआउट के ऊपर डेटा को यूज़ करेंगे। अब यूज़ भी कैसे करेंगे, लॉगिन और विदाउट लॉगिन के फॉर्म में, दो तरीके से करेंगे। वो कैसे करते हैं वो आने वाली वीडियो में देखेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ CodeMeta चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.